नमर्स्टार गुड मॉनिंग दोस्तों स्वागत है आपके एक बार फिट से आपके चैनल फार्मेसी पॉइट पे तो कल ग्यारा अगस्ता और फार्मेसी काउंसल अफ इंडिया की तरफ से एक नोटिस को डिक्लियर किया गया है तो चलिए हम उस नोटिस को देख लेते हैं औ आपको तुरण मिल सके तो आप इस नोटिस को यहाँ पर देख सकते हैं यह फार्मेसी काउंसल अफ इंडिया है और यहाँ पर डेट लिखी हुई है ग्यारा अगस्त दोजारी किस यानि कि यह नोटिस कल डिक्लियर किया गया है आपके बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है औ पर बुझ को शूच अपके टूच अपर डिका टाउट इस हाँ कि यह पर गाया है और दो भुझ के तो पर नौटिस कांसल अफ यह था-ट यहिज्छ थ इस प्रिक्षट को यह इंड लिखाई तो इस में यह पर आपके लिखा है गिज़ फार्म के कह पिर अटिस कार इस द 2015 Hence all the registered pharmacists are requested to strictly follow the provision of Pharmacy Act 1948 and Pharmacy Practice Regulation 2015 तो दोस्तों यहां पर कहने के मतलब यह कि बहुत सारे जो pharmacist या फिर pharmacy student है वो अपने नाम में DRX लगाते हैं जो की जो की pharmacy council of India की तरब से नहीं दिया गया है इसके लबाब बहुत सारे जो student pharmacist है फार्मासिस्ट है वो इस टैथिस को पहनते हैं दोस्तों अब इसके बाद यह discussion का टॉपिक है कि क्या ऐसा करना ठीक है या फिर नहीं ठीक है लेकिन यह pharmacy council of India की तरफ से एक notice को declare किया गया है और उसमें यह सारी बाते कही गई है दो दोस्तों आपकी इस टॉपिक पर क्या राया है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि क्या यह नोटिस सही है या फिर इसका वी रोध होना चाहिए और यह भी आपका फार्मेस्टी प्रेक्टिस रेगुलेशन 2015 है इसमें कुछ संसोधन करना चाहिए दो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगें अपके लाइक्स करें साथ मैंD round moderate आसधों करें और इसको अपने दोस्तों के साथ सेर करना नu भूलें दूस्तों आपका ये वीडियो देखनी के लिए धन्यवाद appointment